जै स्री कृष्णा आज दसा माता ब्रत के दिन आईए सुनते हैं राजा नल और दम्यंती की यह कथा दसा माता ब्रत की प्रमारी कथा के अनसार प्राचीन समय में राजा नल और दम्यंती रानी शुक पुर्वक राज्य करते थे उनके दो पुत्र थे उनके राज्य में प्रजा शुठी और शंपन थे एक दिन की बात है कि उस दिन होली दसा थी एक ब्रमारी राज महल में आई और रानी से कहा दसा का डोरा लेलो बीच म में दासी बोली हां रानी साहिबा आज के दिन सभी शुहागिन महलाएं दसा माता का पूजन और ब्रत करती हैं तथा इस डोरे की पूजा करके गले में बाधती हैं जिससे अपने घर में शुक सम्रिधी आती है अतह रानी ने ब्रामहरी से डोरा लेलिया और विधी अनसार पूजन करके गले में बाध दिया कुछ दिनों के बाद राजा नल ने दम्यंती के गले में डोरा बधा हुआ देखा राजा ने पूछा इतने सोने के गहने पहनने के बाद भी आपने यह डोरा क्यों पहना रानी कुछ कहती इसके पहले ही राजा ने डोरे को तोड़कर जमीन पर फेक दिया रानी ने उस डोरे को जमीन से उठा लिया और राजा से कहा यह तो दसामाता का डोरा था आपने उनका अपमान करके अच्छा नहीं किया जब रात्री में राजा सो रहे थे तब दसामाता श्वपन में बुरिया के रूप में आई और राजा से कहा यह राजा तेरी अच्छी दसा जा रही है और बुरी दसा आ रही है तुने मेरा अपमान करना अच्छा नहीं किया ऐसा कहकर बुरिया दसामाता अंतर ध्यान हो गए अब जैसे तैसे दीन बीत्ते गए वैसे वैसे कुछी दिनों में राजा के ठात बाट हाथी घोडी लाव लसकर धन ठान्य शुक्षान्ती सब कुछ नश्ट होने लगे अब तो भूखे मरने का समय तक आ गया एक दिन राजानी दम्यंती से कहा तुम अपने दोनों बच्चों को लेकर अपने माय के चली जाओ राणी ने कहा मैं आपको छोड़ कर कहीं नहीं जाओंगे जिस प्रकार आप रहेंगे उसी प्रकार मैं भी आपके साथ रहूंगे तब राजानी कहा अपने देश को छोड़ कर दूसरे देश में चलें वहां जो भी काम मिल जाएगा वही काम कर लेंगे इस प्रकार नल दम्यंती अपने देश को छोड़ कर चल दिये चलते चलते राश्ते में भील राजा का महल दिखाई दिया वहां राजा ने अपने दोनों बच्चों को अमानत के तवर पर छोड़ दिया आगे चले तो राश्ते में राजा के मित्र का गाम आया राजा ने रानी से कहा चलो हमारे मित्र के घर चलें मित्र के घर पहुचने पर उनका खोबादर सतकार हुआ और पकवान बनाकर भोजन कराया मित्र ने अपने सयनकच में सुलाया उसी कमरे में मोर की आकरीती की खूटी पर मित्र की पत्नी का हीरो जड़ा कीमती हार तंगा था मध्यरात्री में रानी की नीद खुली तो उन्होंने देखा कि वह बेजान खूटी हार को निगल रही है यह देखकर रानी ने तुरन राजा को जगा कर दिखाया और दोनों ने विच्यार किया कि सुबहोने पर मित्र के पूछने पर क्या जबाब देंगे अतह यहां से इसी समय चले जाना चाहिए राजा रानी दोनों रात्री को ही वहां से चल दिये सुबहोने पर मित्र की पत्नी ने खूटी पर अपना हार देखा हार वहां नहीं था तब उसने अपने पती से कहा तुम्हारी मित्र कैसी है जो मेरा हार चुरा कर रात्री में ही भाग गए है मित्र ने अपनी पत्नी को समझाया कि मेरा मित्र कदापी ऐसा नहीं कर सकता धीरज रखो कृपिया उसे चोर मत कहो आगे चलने पर राजा नल की बहन का गाम आया राजा ने बहन के घर खबर पहुचाई की तुम्हारे भाई भाउजाई आए हुए है खबर देने वाले से बहन ने पूछा उनकी हाल चाल कैसे है वह बोला दोनों अकेले हैं पैदल ही आए हैं तथा वे दुख्षी हाल में हैं इतनी बात सुनकर बहन थाली में कांदा रोटी रखकर भईया भावी से मिलने आई राजा ने तो अपने हिस्से का खा लिया परंतु रानी ने जमीन में गार दिया चलते चलते एक नदी मिली राजा ने नदी में से मचलिया निकाल कर रानी से कहा तुम इन मचलियों को भूजो मैं गाव में से परोशा लेकर आता हूँ गाव का नगर से सभी लोगों को भोजन करा रहा था राजा गाव में गया और परोशा लेकर वहां से चला तो रास्ते में चीलने जपट्टा मारा सारा भोजन नीचे गिर गया राजा ने सोचा की रानी विचार करेगी की राजा भोजन करके आ गया और मेरे लिए कुछ भी नहीं लाया उधर रानी मचलियां भूजने लगी तो दुरभाग गिसी सभी मचलियां जिवीत होकर नदी में चली गई रानी उदास ओकर सोचने लगी की राजा पूछेंगे और सोचने लगेंगे की रानी सारी मचलियां खुद खा गए जब राजा आये तो मन ही मन समझ गए और वहां से आगे चल दिये चलते चलते रानी के मायके का गाम आया राजा ने कहा तुम अपने मायके चली जाओ वहां दासी का कोई भी काम कर ले ना मैं इसी गाओं में कहीं नवकर हो जाओंगा इस प्रकारानी महल में दासी का काम करने लगे और राजा तेली के घाने पर काम करने लगा दोनों को काम करते बहुत दिन हो गए जब होली दसा का दिन आया तब सब्जी रानियों ने सिर्ध होकर असनान किया दासी ने भी असनान किया दासी ने रानियों का सिर्गूथा तो राज माता ने कहा मैं भी तेरा सिर्गूथ दूँ ऐसा कहकर राज माता जब दासी का सिर्गूथ रही थी तब उन्होंने दासी के सिर में पद्म देखा यह देखकर राज माता की आखें भराई और उनकी आखों से आसू की बूंदे गिरी आसू जब दासी की पीठ पर गिरे तो दासी ने पूछा आप क्यों रो रही हैं राज माता ने कहा तेरी जैसी मेरी भी बेटी है जिसके सिर में भी पद्म था तेरे सिर में भी पद्म है यह देखकर मुझे उसकी याद आ गए तब दासी ने कहा मैं ही आपकी बेटी हूँ दसा माता के कोप से मेरे बुरे दिन चल रहे हैं इसलिए यहां चली आए माता ने कहा बेटी तूने यह बाद हमसे क्यों छिपाई दासी ने कहा मा मैं सब कुछ बता देती तो मेरे बुरे दिन नहीं कट्ते आज मैं दसा माता का ब्रत करूंगी तथा उनसे गल्ती की छमा याजना करूंगी अब तो राज माता ने बेटी सी पुछा हमारे जमाई राजा कहा है बेटी बोली वे इसी गाउं में किसी तेली के घर में काम कर रहे हैं अब गाव में उनकी खोज कराई गई और उन्हें महल में लेकर आए जमाई राजा को अशनान कराकर नए वस्त्र पहनाए और पक्वान बनाकर उन्हें भोजन कराया गया अब दसा माता के आशिरबाद से राजानल और दम्यंती की अच्छे दिन लवटाय कुछ दिन वहीं बिताने के बार अपने राज जानने को कहा दम्यंती के पिताने खुब सारा धन लाव लसकर हाथी गोड़े आधि देकर बेटी जमाई को बिदा किया राजते में वही जगर आई जहां राणी ने मचलियों को भूना था और राजा के हाथ से चील के जपट्टा मारने से भोजन जमेन पर आगिरा था तब राजा ने कहा तुमने सोचा होगा कि मैंने अकेले भोजन कर लिया होगा परन्तु चील ने जपट्टा मार कर गिरा दिया था अब रानी ने कहा आपने सोचा होगा कि मैंने मचलियां भुनकर अकेले खाली होगी परंतु वे तो जीवीत होकर नदी में चली गई थी चलते चलते अब राजा की बहन का गाव आया राजा ने बहन के यहां खबर भेजी खबर देने वाले से पूछा कि उनके हाल चाल कैसे हैं उसने बताया कि वे बहुत अच्छी दसा में हैं उनके साथ हाथी घोड़ी लाव लसकर हैं यह सुनकर राजा की बहन मोतियों की थाल सजा कर लाए तभी दम्यंती ने धर्ती माता से प्रार्थना की और कहा मा आज मेरी अमानत मुझे वापस दे दो यह कहकर उस जगह को खोदा जहां कांदा रोटी गार दिया था खोदने पर रोटी तो सोने की और कांदा चादी का हो गया ए दोनों चीजे बहन की थाली में डाल दी और आगे चलने की तैयारी करने लगी वहां से चल कर राजा अपने मित्र के घर पहुचे मित्र ने उनका पहले सम्मान किया और फिर रात्रे में विश्राम के लिए उन्हें उसी सयन कच में सुलाया मोर्नी वाली खुटी के हान निगल जाने वाली बात से राजा और रानी को नीद नहीं आई आधी रात के समय वही मोर्नी वाली खुटी हार उगलने लगी तो राजा ने अपने मित्र को जगाया तथा रानी ने मित्र की पत्नी को जगा कर दिखाया आपका हार तो इसने निगल लिया था आपने सोचा होगा की हार हमने चुराया है दूसरे दिन प्रातह काल नित्य कर्म से निपट कर वहां से वे चल दिये वे भील राजा के यहां पहुचे और अपने पुत्रों को मांगा तो भील राजा ने देने से मना कर दिया गाउं के लोगों ने उन बच्चों को वापस दिलाया नल्दम्यंति अपने बच्चों को लेकर अपनी राजधानी के निकट पहुचे तो नगरवाशियों ने लावलसकर के साथ उन्हें आते हुए देखा सभी ने बहुत प्रशन होकर उनका स्वागत किया तथा गाजे बाजे के साथ उन्हें महल पहुचाया राजा का पहले जैसा ठाट बाठ हो गया राजा नल और दम्यंती पर दसा माता ने पहले कोब किया ऐसा किसी पर मत करना और बाद में जैसी कृपा करी वैसी सब पर करना